नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ Indu Rathore. Film the Kashmir files को लेकर काफी ज्यादा बवाल हो रहा है। हर तरफ फिल्म की चर्चा है और इस फिल्म पर राजनीति भी जमकर हो रही है। अब इस फिल्म को लेकर जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी चीफ Mehbooba Mufti की तरफ से बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने BJP पर जमकर हमला बोला है और कहा कि अगर BJP ने कश्मीरी पंडितों को लेकर कुछ किया होता तो आज हालत कुछ और होते। Mehbooba Mufti ने कहा कि जम्मू कश्मीर में लोग लगातार पीड़ित हैं और अत्याचार सह रहे हैं। जिस तरह से BJP और खुद PM Modi film the Kashmir files का प्रमोशन कर रहे हैं, अगर इसी तरह पिछले आठ साल में उन्होंने कश्मीरी पंडितों के लिए कुछ किया होता तो हालत कुछ और होती। बता दें कि विवेक अग्निहोत्री की film the Kashmir files release होने के बाद से ही विवादों में है। इस फिल्म को लेकर लोगों की अलग-अलग राय सामने आई है। देखा गया है कि सिनेमा घरों में लोग नफरती भाषण दे रहे हैं, कुछ जगह झगड़ा तक हो गया, जिसके बाद फिल्म पर आरोप लगा है कि ये समाज को दो धड़ों में बांटने का काम कर रही है और इसमें सिर्फ एक ही पक्ष को दिखाया गया है। लेकिन इसी बीच BJP के तमाम नेताओं ने फिल्म की तारीफ शुरू कर दी और इसे जमकर प्रमोट किया है। Social media पर भी फिल्म को देखने के लिए लोगों को प्रेरित किया गया। फिल्म के पक्ष में बोलने वालों में खुद पीएम मोदी भी शामिल थे। इसके बाद फिल्म को लेकर जमकर राजनीति शुरू हो गई। फिल्म रिलीज हुई कई दिन बीत चुके हैं, लेकिन ये विवाद अभी तक कम नहीं हुआ। फिलहाल के लिए इतना ही। तब तक के लिए देखते रहिए TPV News.